SRH squad full analysis हम इस वीडियो में करने वाल है पूरी टीम देखेंगे कौन है अच्छा क्या होगी dream team हम पूरा हम सारे players की analysis करेंगे dream team में आपको बताऊंगा क्या होनी चाहिए और उसके बाद हम rating देंगे out of 10 तो वीडियो को पूरा देखना welcome to digital network तो दोस्तो Sunrisers हैदरबाद के जो captain है वो है डेविड वर्नर उसके साथ आते है अभिशेक शर्मा जोकी इनका आई पिल्ड डेब्यू 2018 में हो चुका है अच्छे खासे player है दोस्तो उसके बाद बैसिल थंपी जोकी आई पिल्ड डेब्यू 2017 में हो चुके आप इनको पेचानत होंगे डेविड और बेर्स्टो की ओपनिंग साला में होती थी केन विल्यमसन मनिश पांडे मोहमद नभी उनको लेकर आते है रशीद खान चुकि आप सब पेचानते होंगे बेस्ट बॉलर है इसारेट के लिए उसके बाद संदिप स्यर्मा जोकी एक फास्ट बॉलर है श में कुछ सीजन इनको चांस नहीं मिला असित धारत कॉल दोस्तों ये भी एक अच्छ अच्छे बॉलर है एसारेट के लिए खैलिल अहमद बहुत बढ़िया और टी नट राजन जो 2017 में डेब्यू हुआ था लेकिन उसके बाद इनको ज्यादा चांस नहीं मिला विजह शंक तो इनको भी आप पेचानते होंगे संदेभ भावन का और ये एक आईपिल्ड डिब्यू वाले प्लेयर है फैबियान एलेन अब्दूल समाद और अब्दूल समाद की प्रोफाइल देखे तो ये 19 एर्स के हैं दोस्तों और आखिर में आते हैं संजय यादव इनका भी और इसके साथ हम देखेंगे ड्रीम टीम तो ड्रीम टीम के अगर हम बात करें तो केन विल्लियम संड डेविड वर्नर मनिश पांडे प्रियम गर्ग मुझे लगता है क्योंकि यंग प्लेयर को चांस देना चाहिए उसके बाद आल डाउंडर में आते हैं विजय शंकर महु किपर होंगे बुवनेश्वर कुमार और संदिप शर्मा का बॉलिंग अटैक रहेगा रशित खान उनको साथ देंगे और सिधार्थ कॉल और यह पूरी टेम देखने के बाद मुझे लगता है कि इसे देने चाहिए सेवन स्टार क्योंकि दोस्तों सेवन स्टार आउट है हमारे चैनल पर आप देख सकते हैं अलग अलग टीम के अनेलिसिस तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू